इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Pohha Oral Suspension एंटीफंगल नामक दवाओं के समूह के अंतर्गत आता है। यह फंगस के विकास को रोककर काम करता है और इसका उपयोग फंगल इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है। यह कवक कोशिका झिल्ली को नष्ट करके कवक को मारता है। Pohha Oral Suspension आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लिया जाना चाहिए। उन्हें पूरा निगल लिया जाना चाहिए और भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। उपचार की खुराक और लंबाई उस स्थिति पर निर्भर करेगी जिसका आप इलाज कर रहे हैं। कभी-कभी यह उपयोग और गैर उपयोग के चक्रों में होगा। सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इस दवा को समान अंतराल पर लें और जब तक आपका नुस्खा समाप्त न हो जाए तब तक इसका उपयोग जारी रखें, भले ही आपके लक्षण कुछ दिनों के बाद गायब हो जाएं। यदि आप बहुत जल्दी उपचार बंद कर देते हैं तो संक्रमण वापस आ सकता है और यदि आप खुराक लेना भूल जाते हैं तो आप संक्रमण के अपने जोखिम को बढ़ा सकते हैं जो आगे के उपचार के लिए प्रतिरोधी हैं। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या संक्रमण ठीक नहीं होता है या यदि यह खराब हो जाता है। इस दवा के सबसे आम Side effects में सिरदर्द, दस्त, बीमार महसूस करना यानी कि मतली और कम पोटेशियम का स्तर शामिल है। ये आमतौर पर गंभीर नहीं होते हैं, लेकिन आपको अपने डॉक्टर को फ़ोन करना चाहिए अगर आपको लगता है कि आपको गंभीर एलर्जी की प्रतिक्रिया हो सकती है और जिगर की समस्याओं जैसे आंखों का पीलापन, गहरे रंग का मूत्र और पेट की समस्याएं हो सकती हैं। ऐसा होने पर आपातकालीन सहायता प्राप्त करें। यदि आप गर्भवती हैं या गर्भवती हो सकती हैं तो इसे तब तक न लें जब तक कि आपके डॉक्टर ने आपको ऐसा करने के लिए न कहा हो। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपको कभी दिल की विफलता, गुर्दे की समस्या या जिगर की समस्याएं जैसे पीली त्वचा यानी कि पीलिया हुई हो। यह दवा आपके लिए उपयुक्त नहीं हो सकती है। यदि आपका उपचार एक महीने से अधिक समय से चल रहा है तो आपका डॉक्टर आपके रक्त की जांच करके आपके लीवर और पोटेशियम के स्तर की जांच कर सकता है। दवाएं आपको चक्कर आ सकती हैं या धुंधली दृष्टि हो सकती है, इसलिए जब तक यह सुरक्षित न हो तब तक वाहन न चलाएं या मशीनों का संचालन न करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।